तो बच्चों के चल रहे हैं अभी एग्ज़ाम, मेरी बेटी का भी एग्ज़ाम चल रहा है तो उसे जब भी पढ़ाने बैठती हूँ ना तो कुछ ना कुछ लालच देना ही पड़ता है। तो मैंने उससे प्रॉमिस किया था कि ठीक है मैं आपके लिए ब्राउनी बनाऊँगी तो वही बना रही थी, बिल्कुल हेल्दी वर्जन। तो यहाँ पर ले लिया है मैंने एक बड़ा सा बाउल, इसमें डाल दिया है जैगरी पाउडर एक कटोरी भर के और तीन चम्मच के करीबन मैंने लिया था यहाँ पर दही। तो जो जितनी भी चीज़ें हैं मैं कोई नाप तौल के नहीं लेती हूँ, क्योंकि मुझे बनाते बनाते इतना अंदाज़ा हो गया कि कौन सी चीज़ें कितनी क्वांटिटी में जानी चाहिए। तो यहाँ पे लगभग मैंने जिस कटोरी में लिया था ना मैंने जैगरी पाउडर, उससे हाफ से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने इसमें रिफाइंड ऑयल ले लिया था। आपके पास बटर हो तो आप बटर ले लें, मेरे पास रिफाइंड ऑयल ही यूज़ करती हूँ तो मैं वही लेती हूँ। और यहाँ पे मैंने दो चम्मच, तीन चम्मच भरकर अच्छे से डाल दिया है कोको पाउडर और सबको अच्छे से मिला लेंगे और एक अच्छा सा बैटर तैयार हो जाएगा। तो बिल्कुल चॉकलेट फ्लेवर वाली ब्राउनी बनाऊँगी और बहुत ही बढ़िया बनती है। वैसे तो मैं केक वगैरह बहुत अलग-अलग तरीके से बनाती रहती हूँ, जैसे बनाना केक हो गया, कभी बच गया तो वो सब भी बनाती रहती हूँ। तो आज बिल्कुल बढ़िया सा आटे वाला ब्राउनी बनाना था मुझे, आटे और गुड़ से। तो बस यहाँ पे डाल दिया है मैंने एक कटोरी, उसी कटोरी में भर करके गेहूँ का आटा, वीट फ्लावर, और इसमें डाला है दूध। और दूध का कोई हिसाब किताब नहीं है एकदम कि आप एकदम नाप तौल के डालें। इसमें क्या है, बैटर अच्छा सा बिल्कुल जैसे पकौड़ों का बैटर होता है ना, वैसा तैयार होना चाहिए, बस उस हिसाब से आपको डालना है। तो सबको अच्छे से मिला लिया है और इसके बाद मैंने डाला है यहाँ पे बेकिंग सोडा। तो बेकिंग सोडा मैंने लिया है एक छोटा सा चम्मच और जस्ट उसका डबल लिया है मैंने यहाँ पे नॉर्मल सोडा। वो डालने के बाद इसे भी मिला लेंगे। और यहाँ पे मैंने कोई छाना वाना नहीं है आटे को, जैसे कई बार होता है ना कि केक वगैरह में छानना रहता है आटे को, तो वो मैंने नहीं करा है। नॉर्मली आटा निकाल करके कंटेनर से डाल दिया है इसमें सीधे, और इसमें डाला है फिर से दूध। तो मुझे थोड़ा सा बैटर ना ज़्यादा थिक लग रहा था, तो उसे थोड़ा सा सॉफ्ट और नरम करने के लिए मैंने और थोड़ा सा दूध डाला है इसमें। और दूध आप कोई सा भी ले सकते हो, और मैंने पका करके लिया है। कच्चे दूध का यूज़ ना ही करें तो बेटर है, पका करके ही यूज़ करें। और इन सबको अच्छे से मिला लिया था और इसके बाद मैंने बटर पेपर ले लिया है। तो ना माइक्रोवेव में बनने वाला है और ना ही किसी कढ़ाई के अंदर कुछ रख कर के बनने वाला है, ये सीधे बनेगा। ये मेरे पास एक पैन है, इसमें बनाने वाली हूँ।
तो इसमें हल्का सा इसको किनारे किनारे से ग्रीस कर दिया है चारों तरफ़ से और बटर पेपर को उसके साइज़ के हिसाब से कट कर लिया है। तो बटर पेपर भी डाल देंगे इसमें और ऊपर से भी हल्का हल्का सा ग्रीस कर लूँगी, हल्का सा ऑयल लगा देंगे। तो यहाँ वेजिटेबल ऑयल का ही यूज़ किया है और साथ में बेटा आ गया था। बेटे को बहुत मन है केक खाने का तो बेटी अभी सो रही थी तो मैंने सोचा चलो चुपके से बना देते, सरप्राइज़ देंगे, पर कुछ ऐसा सरप्राइज़ देने के लिए था नहीं। और साथ में इसमें डाल दिया है मैंने यहाँ पर, मेरे पास वॉलनट्स थे तो वो डाल दिया है। आप चाहो तो कोई भी ड्राई फ्रूट्स का यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह का बैटर होना चाहिए, कुछ पकौड़े जैसा, जैसे पकौड़े के लिए बनाते हैं ना बैटर, उतना ही रनी होना चाहिए। तो वो सब सारा का सारा इस फ्राई पैन में पौर कर दिया है। इसके बाद इसे हल्का सा टैप कर देंगे ताकि कोई एयर ना रहे अंदर में। आप चाहो तो आटा छान करके भी ले सकते हो, मैंने नहीं लिया था। आ, मुझे पता हो गया कि कब आटा छान के लेना से मैदा वगैरह ना उसे हमेशा छान के लेना चाहिए। आटा वगैरह मैं कभी छान के नहीं लेती हूँ। तो इसे पूरा का पूरा डाल दिया है और साथ में इसमें जो लीड में थोड़ा सा भी कैप रहता है ना, कहीं कहीं पे मैंने आटा लगा दिया था, क्या मेरा बेटा बार बार हिला रहा था, तो ये ढक्कन को और इसके साथ ही इसको मैंने कवर कर दिया था सिल्वर फॉइल से।
हो चुका है, ये देखिए। कितना कम था एकदम फूल करके ऊपर आ चुका है। तो कुछ ऐसा दिख रहा है।
और तो यहाँ केक बन के तैयार है और इसे फिर मैंने सोचा थोड़ा सा डेकोरेट कर दिया जाए चॉकलेट चॉकलेट सा, तो मैं मेल्ट करके भी चॉकलेट डालना चाह रही थी डबल बॉयलर मेथड से, बट मैंने ऊपर से ही डाल दिया, पाँच मिनट के ढक दिया तो पूरा का पूरा चॉकलेट मेल्ट हो गया है।
ये थोड़ा सा पानी गिर गया, इसे मैं थोड़ा सा क्लीन कर देती हूँ। बस मिर्ची उतना ही।
और केक में बहुत अच्छी सी एयर आई है, आप देख सकते हो। रेसिपी अच्छी हो तो लाइक करें वीडियो।